सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, रिस्ट अश्योर्ड ये किसके आत्मकथा है? गुंडप्पा विश्वनाथ, पूर्व भारतीय कप्तान थे ये क्रिकेट में। और म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर ये कहाँ पे स्थित है, जिसे दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत कहा है, दुबई में। इसके अंदर आपको 2071 तक का विश्व का सफर दिखाया गया है तकनीकी विकास के साथ। मतलब आप देख सकते हो ये एक ऐसा म्यूजियम है जिसमें आपको भविष्य दिखाया गया है। अक्सर म्यूजियम में क्या होता है, आपको इतिहास दिखाया जाता है। भारत के बाहर पहला योग विश्वविद्यालय लॉस एंजलिस में है, जिसका नाम स्वामी विवेकानंद जी के नाम पर रखा गया योग विश्वविद्यालय। और योग दिवस 21 जून को मनाते हैं। चाइल्ड बजट पेश करने वाला पहला भारतीय राज्य बना मध्य प्रदेश। और प्रधानमंत्री गति शक्ति के तहत पहला कार्गो टर्मिनल कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा Asansol railway station, Paschim Bengal. National ropeway development programme, इसको क्या नाम दिया गया? पर्वतमाला। और आपको याद होगा रोपवे सेवा को सार्वजनिक करने वाला पहला भारतीय शहर बना था वाराणसी। नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्य दिवस होता है 14 मार्च को, यानी कि international day for action for rivers. इसकी भी थीम थी जैव विविधता के लिए नदियों का महत्व, the importance of rivers for biodiversity. फिर बताओ विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, ये होता है 15 मार्च को। इसकी थीम थी फेयर डिजिटल फाइनेंस। हिंदी का साहित्य पुरस्कार किसे मिला था अभी? ये दया प्रकाश सिन्हा को मिला था उनके नाटक सम्राट अशोक के लिए, जबकि अंग्रेजी का मिला था नमिता गोखले को थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए। अब यहाँ पे एक प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा, आपको बताना है 2022 का बुकर पुरस्कार ये किससे मिला है? वैसे 2021 का तो आप जानते होंगे, 2021 का बुकर पुरस्कार मिला था डेमन गलगुट को, ये साउथ अफ्रीका के लेखक है, उनके नॉवल द प्रॉमिस के लिए। और 2021 का इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार मिला था डेविड डायोब को, ये फ्रांस के लेखक है, उनके उपन्यास at night all blood is black के लिए। अब बताओ बाफ्ता यानी कि ब्रिटिश एकेडमी फिल्म अवार्ड्स, तो बाफ्ता फिल्म अवार्ड्स 2020 में बेस्ट एक्टर रहे कौन? Will Smith, king Richard नाम की मूवी के लिए। और जो ऑस्कर हैं नाइन्टी फोर्थ नंबर के 2022 में, उसमें भी बेस्ट एक्टर यही रहे इसी मूवी के लिए। बाफ्ता की बात कर रहे हैं हम तो यहाँ पे, तो इसमें बेस्ट फिल्म रही है द पावर ऑफ डॉग, जिसके डायरेक्टर हैं जेन कैंपियन, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला इनको। और बेस्ट एक्ट्रेस रही है जोआना स्कैनलॉन आफ्टर लव नाम की मूवी के लिए।
तो बताइए, पोखरण में किस वर्ष पहला परमाणु परीक्षण आयोजित किया गया था? तो आंसर होगा 1974 को। तो आप इसको कैसे याद रखोगे? जब भारत में टाइगर प्रोजेक्ट लाया गया उसके एक साल बाद ऐसे याद रख लो। तो याद रखना, पोखरण में 1974 में पहला परमाणु परीक्षण किया गया था और इसे क्या नाम दिया गया? स्माइलिंग बुद्धा। फिर दूसरा परीक्षण हुआ था 1998 में, उसका नाम क्या है? ऑपरेशन शक्ति। फिर बताओ 1866 में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी?
दादा भाई नौरोजी ने। भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से भी वो जाने जाते हैं। कहाँ पे किया था? लंदन में। और इस एसोसिएशन के पहले अध्यक्ष बने थे लॉर्ड लिवडेन। इस एसोसिएशन, इस संघ का उद्देश्य क्या था? अंग्रेजों के बीच भारतीय जनता की शिकायतों की आवाज उठाना। अच्छा, अगर आपसे पूछे, मान लो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो फिर आंसर होगा वॉरेन हेस्टिंग। चलो बताओ, इंग्लिश चैनल को पार करने वाला पहला भारतीय व्यक्ति, पुरुषों में पूछ रहे हैं तो आंसर होगा मिहिर सेन, और महिलाओं में पूछते तो आंसर होता आरती शाह। इंग्लिश चैनल ये अटलांटिक सागर की ही एक ब्रांच है जो ग्रेट ब्रिटेन और उत्तरी फ्रांस को अलग करती है। अगला प्रश्न है, कपास की काली मिट्टी को क्या कहते हैं? रेगुर मृदा कहते हैं। ये कई बार हम पढ़ चुके हैं। चलो आप लोगों के लिए एक प्रश्न बनेगा यहाँ पे, मृदा दिवस, मृदा दिवस कब मनाते हैं अपन ये बताओ, यानी कि वर्ल्ड सॉइल डे। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? अब प्रश्न को ध्यान से देखना, यहाँ पे ना तो मीठे पानी की बोल रहा है ना खारे पानी की बोल रहा है, सबसे बड़ी झील पूछ रहा है, तो आंसर होगा आपका कैस्पियन सागर। अब यहाँ से दो तीन पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना ताकि आप कंफ्यूज नहीं रहो। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है तो आंसर कर देना कैस्पियन सागर है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है तो भी आंसर कर देना कैस्पियन सागर। लेकिन किंतु परंतु बंधु, अगर आपसे एग्जामिनर पूछते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है तो फिर आपका उत्तर क्या होगा? Superior lake. बात आपको समझ में आई? सबसे बड़ी पूछे तो आंसर कैस्पियन, खारे पानी में सबसे बड़ी तो भी कैस्पियन, और मीठे पानी में सबसे बड़ी सुपीरियर होगी। ये कनाडा और अमेरिका के बीच में है। अच्छा, मान लो एग्जामिनर पूछ ले आप विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है, तो फिर आंसर होगा टिटिकाका झील। ये आपको साउथ अमेरिका में मिलेगी, पेरू और बोलिविया के बॉर्डर पे आपको मिलेगी। और पूछे विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है तो फिर आंसर हो जाएगा बैकाल झील। और आप जानते ही हो झीलों का देश किसे कहते हैं? फिनलैंड को कहते हैं। अच्छा, एक और प्रश्न पूछा जाता है, विश्व की सर्वाधिक लवणीय सॉल्टी लेक कौन सी है? तो वॉन झील है, ये आपको मिलेगी टर्की में। टर्की का वैसे अभी नाम चेंज हो गया, क्या हो गया? तुर्कीये। फिर बताओ मेट्टूर बांध ये किस नदी पर है? ये कावेरी नदी पर है, ये तमिलनाडु में मिलेगा आपको, तमिलनाडु का सबसे बड़ा बांध यही है। किस नदी को दक्षिण गंगा कहते हैं? ये भी अच्छा प्रश्न है। और यहाँ पे भी देखो आप कंफ्यूज हो सकते हो, इसीलिए मैंने इसको लिया है प्रश्न को कि मैं आपका थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर कर दूं। प्रश्न ध्यान से सुनो, किस नदी को दक्षिण गंगा कहते हैं? तो आंसर होगा गोदावरी को। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए दक्षिण भारत की गंगा किसको कहते हैं, तो फिर आंसर होगा कावेरी नदी को। और गोदावरी को वैसे वृद्ध गंगा भी कहा जाता है, प्राचीन गंगा, वृद्ध गंगा, आप ऐसा कह सकते हो। चलो, बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं? कोसी नदी को, कई बार पढ़ा है हमने। लेकिन बंगाल का शोक किसे कहते हैं? दामोदर। सत्यमेव जयते ये कहां से लिया गया? मुंडक उपनिषद। और काकोरी ट्रेन डकैती ये कब हुई थी? 1925 में हुई थी ये, 9 अगस्त 1925 में हुई थी। और उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी ट्रेन कांड को क्या कर दिया, नाम बदल करके काकोरी ट्रेन एक्शन, कांड की जगह एक्शन कर दिया था। महात्मा गांधी जी की अध्यक्षता में कांग्रेस का कौन सा एकमात्र अधिवेशन हुआ था? बेलगांव अधिवेशन। बेलगांव मिलेगा आपको कर्नाटक में। और महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस के इस बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता कब की थी? तो 1924 में। काकोरी ट्रेन डकैती हुई थी 1925 में और उसके एक साल पहले इन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी। बताओ संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन के द्वारा जोड़े गए? तो आंसर होगा बयालीसवें संविधान संशोधन। तो याद रखना, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पे वर्ष 1976 में, यानी कि 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। कहां से लिया गया था इनको? रशिया से। और कितने हैं? ग्यारह हैं। अच्छा, मौलिक अधिकार कितने, यानी कि फंडामेंटल राइट्स। पहले तो ये बताओ ये लिए कहां से हमने फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार? ये अमेरिका से लिए। कितने हैं? कितने हैं? छह हैं, सात नहीं है, ये याद रखना। एक्चुअली में जो संपत्ति के अधिकार है उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया। अब ये एक कानूनी अधिकार है। अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। टॉपिक वाइज Current Affairs देख रहे हो ना आप लोग? हाँ, उन्हें ज़रूर देखना, वो इंपॉर्टेंट है। और अगर सीरीज़ अच्छी लग रही है या जो भी वीडियो आप देखते हो अगर आपको पसंद आते हैं, चाहे ये वाला हो चाहे वो वाला हो, तो प्लीज़ इन्हें सपोर्ट ज़रूर करा करें। बहुत मेहनत लगती है बनाने में, कितनी मेहनत लगती है ये तो मैं बोल के नहीं बता सकता, बस इतना सा समझ लो कि रोटी पानी भी याद नहीं रहता है कि सुबह रोटी खाई थी नहीं खाई। मैं आपको सही बता रहा हूँ, तीन दिन हो गए मेरा व्रत हो रहा है, एक टाइम खाना खा पा रहा हूँ। तो इतना कुछ करना पड़ता है, इतनी मेहनत लगती है, बार बार इसको बोल नहीं सकते हैं कि इतना कुछ कर रहे हैं या इतनी मेहनत लगती है, तो ठीक है आप लोगों को बोल दिया बात बात में। इसीलिए एक उम्मीद रहती है कि आप लोग सपोर्ट ज़रूर करें, वीडियोज़ को लाइक करके शेयर ज़रूर करें, बस इतना सा कहते हैं आप लोगों से। चलिए भी बढ़ते हैं आगे।
तो बताइए अभी किसे हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? तो आंसर होगा कैटलिन नोवाक को। हंगरी की कैपिटल होती है बुडापेस्ट। और बताओ किस राज्य के मुख्यमंत्री ने महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की थी? तो आंसर होगा हरियाणा ने। और सुषमा स्वराज जी से याद होगा, प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम सुषमा स्वराज भवन रखा गया था। अब बताओ सेबी का पूर्णकालिक सदस्य किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अश्विनी भाटिया को। अभी सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है माधवी पुरी बुच। अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 मार्च को। चलो बताओ यूएस के सुप्रीम कोर्ट में पहली अश्वेत महिला जज कौन बनी है? तो आंसर होगा केतांजी ब्राउन जैक्सन।
On board my years in BCCI नाम की जो ये बुक है ये किसकी आत्मकथा है? रत्नाकर शेट्टी की। ये बीसीसीआई के पहले मुख्य प्रशासनिक अधिकारी थे और अब इसको लॉन्च किया है शरद पवार ने, जो कि बीसीसीआई और आईसीसी के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं। Skoch state of governance ranking 2021 आई थी, उसमें कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। और किस राज्य सरकार ने महिला एट द रेट कार्य कार्यक्रम शुरू किया था? तो आंसर होगा कर्नाटक ने, जिसका उद्देश्य था महिलाओं के कार्यबल में भागीदारी को 50% तक बढ़ाना। और किस Bank ने हैशटैग लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी को लॉन्च किया था? तो आंसर होगा H D F C mutual fund ने। अच्छा, देश का पहला पूर्ण महिला स्वामित्व वाला फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन औद्योगिक पार्क ये कहाँ पे खोला गया? हैदराबाद में। किस मशहूर गोल्फर खिलाड़ी को world golf hall of fame में शामिल किया गया? टाइगर वुड्स को। यूएस के हैं ये, अमेरिका के गोल्फ प्लेयर हैं। अच्छा, अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए अदिति अशोक का संबंध किससे है, तो ये काफी न्यूज में रहती है, याद रखना इनका संबंध गोल्फ से है। फिर बताइए चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने? Gabriel Boric. चिली की कैपिटल सेंटियागो है, करेंसी है पेसो। और आटाकामा का मरुस्थल, जिसे सबसे शुष्कतम मरुस्थल कहा जाता है, वो भी आपको चिली में मिलेगा। महिला विश्व कप इतिहास में तीन शतक लगाने वाली पहली भारतीय कौन बनी? तो आंसर होगा हरमनप्रीत कौर। अभी 2022 में जो वुमेन्स वर्ल्ड कप हुए थे ये न्यूजीलैंड में हुए थे। चलो अब बताओ उसको किसने जीता और किसको हरा के जीता। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रफीक तरार का निधन हो गया? पाकिस्तान के थे ये, और अभी पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बन गए। बताओ कौन बन गए हैं? वैसे यहाँ के प्रेसिडेंट तो आरिफ अलवी है। बताओ 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए किसे चुना गया? आरुषि वर्मा को। किस राज्य ने मिशन इंद्रधनुष में पहला स्थान हासिल किया? उड़ीसा। ये एक स्वास्थ्य सेवा पहल है जिसे शुरू किया गया था 25 दिसंबर 2014 को। किसे चारधाम परियोजना पर समिति का अध्यक्ष बनाया गया? ए के सीकरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने कहां पर खेल महाकुंभ को शुरू किया था? गुजरात अहमदाबाद में। भारत की डिजिटल अर्थव्यवस्था 2030 तक कितने तक बढ़ने का अनुमान लगाया गया? 800 अरब डॉलर। किस संस्थान ने role of labour India's development नाम की एक बुक को रिलीज किया? श्रम व रोजगार मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं भूपेंद्र यादव। नेपाल की किस ट्रांसजेंडर कार्यकर्ता को इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज पुरस्कार से सम्मानित किया गया? भूमिका श्रेष्ठ को। चलिए अब कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं।
चलो बताओ, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी किस वर्ष तक इसे जारी रखा जाएगा? तो आंसर होगा 2024 तक। ये शुरू हुई थी 2015 में, 25 जून 2015 को, जिसका उद्देश्य था 2022 तक सभी के लिए आवास, लेकिन अभी 31 दिसंबर 2024 तक इसे बढ़ा दिया गया। अब बताओ, किस पाकिस्तानी क्रिकेटर को पाकिस्तान का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान सितारा ए इम्तियाज इम्तियान मिलेगा? तो आंसर होगा बाबर आजम को। और ये पाकिस्तान का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अब बताओ, मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना शुरू की मध्य प्रदेश ने। भारत ने लंपी रोग के लिए कौन सा स्वदेशी वैक्सीन लॉन्च किया? तो आंसर होगा लंपी प्रोवैक। पशुओं में हो रहा है ये लंपी रोग, त्वचा रोग है, गांठें बन जाती है उनके शरीर पे। अगला है, चिराग योजना किसने शुरू की? तो आंसर होगा हरियाणा ने। चिराग का फुल फॉर्म है यहाँ पे chief minister equal relief assistance and grant. अभी हरियाणा सरकार ने चारा बिजाई योजना, मातृशक्ति उद्यमिता योजना, ये सब शुरू की है। अगला है, उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं ऋषभ पंत बन गए। अगस्त 2022 में खारे पानी से उत्पन्न बिजली से जलने वाली देश की पहली एलईडी लालटेन अभी लॉन्च की गई। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इसको लॉन्च किया। नाम क्या है इसका? रोशनी। और अभी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने भी एक सोलर चूल्हा लॉन्च किया था जिसका नाम है सूर्य नूतन। अब बताओ, भारत और पाकिस्तान में United Nation military observer group in India and Pakistan के प्रमुख किसे बनाया गया? तो आंसर होगा गुइलर्मो पाब्लो रियोस, ये अर्जेंटीना के हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज कौन बन गए? तो आंसर होगा ड्वेन ब्रावो, ये वेस्ट इंडीज के हैं। और इसी से मिलता जुलता एक और प्रश्न पढ़ा हमने अभी कि 600 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने? तो आंसर होगा किरोन पोलार्ड, वो भी वेस्ट इंडीज के हैं। तो एक ने तो टी ट्वेंटी में 600 विकेट लिए और एक ने 600 टी ट्वेंटी मैच खेले। दोनों के संबंधित नाम याद रखना कि किसने क्या क्या किया, कंफ्यूज मत हो जाना वहां पे एग्जाम में। अगला है, किस देश के प्रेसिडेंट ने ग्लोबल पीस, वैश्विक शांति के लिए तीन सदस्यीय आयोग बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र को लिखित प्रस्ताव सौंपने की घोषणा की? तो आंसर है मैक्सिको। मैक्सिको के राष्ट्रपति ने, नाम क्या है उनका? ओब्राडोर, लेब्राडोर, पूरा नाम बोलो, एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर। और वो तीन सदस्य आयोग बना रहे हैं, तो वो तीन व्यक्ति कौन है? एक तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इसलिए प्रश्न थोड़ा इंपॉर्टेंट है, एक पोप फ्रांसिस और एक United Nation secretary general Antonio Guterres. पांच सालों के लिए आयोग बनाया जाएगा। मैक्सिको की कैपिटल होती है मैक्सिको सिटी। तो गाइस ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। टॉपिक वाइज वीडियो अभी नहीं देखा आपने तो देख लो, चार वीडियो अपलोड हो गए, आज एक और वीडियो अपलोड हो जाएगा। कौन सा वाला? First in India and world. जुलाई में जो भी भारत या विश्व में पहली बार चीजें हुई हैं उनसे संबंधित प्रश्नों को आज हम कवर करेंगे। शाम को छह बजे अपलोड कर देंगे उसे, है ना, तैयार रहना। Thank you.